आज मैं आप सभी के साथ शियर करने चा रही हूं, बिना दूद, बिना मावा के बहुती स्वाधिस बर्फी, इसे आप इंस्टेन बर्फी भी बोल सकते हैं, तो बिना किसी देडी के चलिए फरिंच चुरू करते हैं इसे बनाना, बर्फी तेयार करने के लिए सबसे पहले हम अपनी ट्रे को घंहागं जिसमें बर्फय जमानी हैं इस घंब अधर डाल कर दाल जोड़े से विल्च घर बड़े में बढ़ांनी जिसमें अधर हमीच ही त्रे वो देखने में और पी जदा रिच और टेस्टी लगेगी तो अब हम इसे साइट से रख देंगे और अब हम यहाँ पे लेंगे एक पैन या कड़ाई जिसमें भी आप मिठाई बनाना चाहते हैं इसमें डालेंगे हम आधा कप जितना दूद इसी के साथ हम इसमें डालेंगे सौ ग्राम यानि के आधा कप जितनी ही चीनी और अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मट जितना देसी की अगर आपके पास देसी की अवैलिबल नहीं है तो आप कोई भी फ्लेवरलेस ओयल पीस में यूज़ कर सकते हैं अब हम एक बार इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक हमने इसमें जो चीनी डाली है वो घुल नहीं जाती ज़रूरी नहीं है कि आप पूरी चीनी को भोलें बची हुई चीनी गैस पर पकते समय घुल जाएगी तो अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पर दो कप जितना यह मिल्क पाउडर आपको यहाँ पर डेरी वाइटनल बिल्कुल भी नहीं लेना है अगर आप डेरी वाइटनल लेंगे तो आपकी जो परफियां है वो एकदम चिपचिपी बनेंगी आप कोई भी skimd milk powder ले सकते हैं किसी भी brand का तो अब हम इस milk powder को अच्छे से mix कर लेंगे इस तरीके से आप देख सकते हैं तो जो बागी बचागुआ milk powder है एक पर उसे भी मैश में डाल दूझी और इस तरीके से mix कर लूगी अगर आपको Easily Milk Powder ना मिले तो आप मेरे बताय के नीचे लिंक से इसे ले सकती है आपको Easily Milk Powder आउनलाइन अवैलिबल है तो अभी हमारा मिक्षर अच्छे से मिक्स हो चुका है तो अब हम इसे गैस पचड़ा देंगे पकने के लिए गैस के फ्लेम को एकदम मीडियम रखेंगे लो टू मीडियम गैस के फ्लेम पर हम इस मिक्षर को लगाता चलाते हुए पकाएंगे क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये इंस्टेंट बर्फी हैं जो कि बहुत ही जटपट बन जाती है तो इसे पकने में मात तीन से चार मिड़ का समय लगेगा और तीन से चार मिड़ में आपको एकदम पॉफेक्ट मिक्स रयार हो जाएगा इसको आपको इस तरीके से लगाता चलाते रहना है अधरवाइस मिक्षर जो है वो नीचे तले में लग जाएगा और इसमें गाटे पड़ जाएंगी इसके बाद आपको बर्फियां जो हैं वो खाने में उतने अधा अच्छी नहीं लगेंगी तो प्लीज इसे लगाता चलाते रहें और तेज आज पर बिल्कुल भी ना पकाएं क्योंकि मैं इस मिक्षर को आज नॉंस्रिक की कड़ाई में बना रही हूँ जिसके विज़से से चलाना काफी इजी है और अगर आप अल्यूमीनियम की कड़ाई में बनाएं तो इस स्टेज पर आप इसमें एक से दो चमच घी डालें जिससे ये नीचे चिपकेगा नहीं बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है तो इस स्टेज पर हम गैस के फ्लेम को आफ कर देंगे और जादा इसे नहीं पकाएंगे अधर वाइस हमारी जो बर्फिया है वो हलकी टाइट बनेंगी और खाने में अच्छी नहीं लगेंगी अगर आपको समझना आए कि मिक्षर पका मोड़ी तो बस इसे और ज्धा पकाने के दर बिलकुल भी नहीं है तो यहीं हम कैस के फिलिम को ऑफ कर देंगे और हलकाए छंडा कर लेंगी अग्रिंगे अ भुगत्त रखे हो ओँ रख कर दो आप करे सकते हैं तो इसे ऊपर से भी कारिश कर सकती हैं जैसा आप कमन करें auf worksheet करें हबहरा हलका हदो से इस तरीके से चिकना कर लिंगे तो आफिंगे इसे सभी वर्फियां इस नीचें अच्छे से से था हो तो अब हम इसे डी मोल्ड कर लेंगे, बहुत ही आसानी से यह जो बर्फियां वो निकल जाती है, क्योंकि हमने इस पर बटर पेपर लगाया है, तो चिपकती तो बिल्कुल भी नहीं है, बटकर आप किसी पी स्टील के बर्तन में बना रहे हैं, बिना बटर पेपर के, तो इस बर्फियां वो बिल्कुल भी काटते समय चाक उपर चिपक नहीं रही है, यानि कि हमारा जो मिक्षर है वो एक तब पॉफेकली पका है, तो अभी मैं आपको इसे छोटे-छोटे पीसे में कट करके दिखाऊंगी, आप इसके पीसे अपने इच्छा अनुसा थोड़े जाते हैं वैसे कट कर सकते हैं, तो मैं इस तरीके से चोखोर पीसे में कट कर लूँगी, तो लग रही है ना फ्रेंटी वर्फियां अपर मार्केट से लाते हैं, से पाके तेहोर के टाइम पर मिठाईयों में काफी ज़दा मिलावट आती है, जिसकी विज़े से मैं आपको को सजेस्ट करूंगी कि आप इस तरह की मिठाइयां घर पर ही बनाइए जो कि काफी शुत भी होती है और बहुत ही टीस्टी भी तो अभी मैं आपको इसमें से एक बर्फी को तोड़ कर दिखाऊंगी किसका टेक्शर किस तरीकी का है देखे फिर्ण्स इसमें बिल्कुल भी नहीं है और बहुत ही पॉफेक्ट बर्फियां बनी है तो प्लीज आप इस रेसिपी को जरूर ट्राय करें और अपने प्यारे-प्यारे कॉमेंट करना ना भूलें कि रेसिपी कैसी लगी तो एक पाफिर से मिलते हैं इसी तरीके की एक नई रेसिपी के साथ तक तक के